हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ राहील एमद और आप देख रहे हैं राहील येलिटी टीवी दोस्तों हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है 7 टॉप क्रिकिटर इन दा वर्ल्ड दुनिया के साथ अमीर तरीन क्रिकिटर्स क्रिकिट दुनिया में दूसरे नमबर पर सबसे मशूर खेल है आज कल के दोर में क्रोडों की तदाद में क्रिकिटर शायकीन इंटरनेशनल और डुमेस्टिक क्रिकिट मैचिस अपने टेलिवीजन सक्रीम पर देखते हैं दुनिया बर में मशूर क्रिकेटर सुपरस्टार का धर्जा भी रखते हैं और हर साल क्रोडोン रुपै कमाते हैं इंटरनैशनल क्रिकेट की आमदनी के अमुमन दो भड़े जरीय होते हैं पहला जरीया उनके टीम में मिलने वाली सैलरी है और दूसरा जरीया उनको मुक्तलिफ स्पॉंसर से मिलने वाली इंकम होती है इसके लावा अक्सर क्रिकिटर्ज ने मुक्तलिफ जगा पर इंवेस्टमेंट दी होती है और कुछ क्रिकिटर्ज ने अपने बिजनस भी खोले होते है इसलिए टीम की जानिफ से मिलने वाली सेलरी और स्पांसर से मिलने वाली इंकम सबसे बड़े दो जरीये हैं आज हम नज़र डालेंगे दुनिया के साथ अमेर तर만 करिकेटर्स पर इस वीडियो में हमने उन क्रिकेटर्स की लिस्ट तियार की है जो अभी भी डॉमेस्टिक और इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहे हैं आईए शुरू करते हैं आज की वीडियो मशूर साथ अफरीकन बैट्स्मैन एबी डिविलियर्स की कुल दौलत 15 मिलियन डालर है ये पाकिस्तानी रुटियों में एक अरब 7 करोड बनते हैं A.B. डिविलियर की आमदनी के जरिये में उनके साउथ अफरेकन क्रेकन टीम की इंकम मुक्तरिफ डुमेस्टिक लीग से आने वाली इंकम और स्पोंसरशिप की इंकम भी शामिल है A.B. डिविलियर हर साल तकरीबं 3.5 मिलियन डॉलर कमाते हैं जो पाकिस्तानी रुपियों में ये रकम 37 करोड रुपए बनती है नमबर 6. स्टीवन स्मित स्टीवन स्मित का शुमार दुनिया के सबसे जबरदस बैट्समैन में होता है वो अस्ट्रेलिया के कैप्टन है उनकी कुल दौलत तकरीबं 19 मिलियन डॉलर है जो पाकिस्तानी रुपियों में 2 अरब रुपए बनते हैं स्टीवन स्मित की हर साल दौलत कमाने की शेरा तेजी से बढ़ते हुए दिखाई देती है और उमीद की जा सकती है कि वो आने वाले सालों में इस लिस्ट में काफी उपर नजर आएंगे स्टीवन स्मित हर साल तकरीबं 2.5 मिलियन डॉलर कमा लेते हैं जो पाकिस्तानी रुपियों में ये रकम 27 करोड रुपए बनती है इस से पहले हम नमबर पांच की तरफ बढ़ें आप सबसे रिक्रेस्ट है कि जाहिल लियालिटी टीवी को सबस्क्राइब करें नमबर पांच माइकल कलॉर्ट अस्ट्रेलियन बैट्समेन माइकल कलॉर्ट के नाम से कौन वाकिस नहीं है माइकल कलॉर्क अपनी जबर्दस बैटिंग और कैप्टेंसी की वज़ा से बहुत मशूर है बलके उन्होंने बहुत सी दोलत भी कमाई है माइकल कलॉर्क की कुल दोलत 20 मिलियन डॉलर है जो पाकिस्तानी रुपियों में 2 अरब 10 क्रोड रुपै बनते हैं माइकल कलॉर्क हर साल 2.9 मिलियन डॉलर कमा लेते हैं जो पाकिस्तानी रुपियों में 30 क्रोड रुपै बनते हैं नमबर चार गौथम गंबीर इंडियन बैट्समेन गौथम गंबीर काफी अमीर है और एक अंदाजे के मताबिक उनकी कुल दॉलर तकरीबन 22 मिलियन डॉलर है जो पाकिस्तानी रुपियों में ये 2 अरब 30 क्रोड रुपै बनते हैं गौथम गंबीर काफी अरफे से इंटरनेशनल क्रिकिट में नज़र नहीं आए ताहम वो अभी भी मुक्तिर्फ डॉमेस्टिक लीग खेलते हैं और अपनी जबर्दस बैटिंग के 22 साल में तकरीबन 5 मिलियन डॉलर कमा लेते हैं जो पाकिस्तानी रुपियों में तकरीबन 55 क्रोड रुपै बनते हैं अगर क्रिकिट की हालिया तरीक पर नज़र डालें तो शायद ही कोई बैट्समैन हो जो T20 क्रिकिट में क्रिस गेल से ज्यादा कामियाब हो वेस्टन डीज से तालुक रखने वाले क्रिस गेल इंटरनेशनल क्रिकिट के लावा मुक्तिफ डॉमेस्टिक लीग में भी बॉलर्स के लिए खत्रा समझे जाते हैं क्रिस गेल ने अपनी जबरदस परफॉमेंस के 22 अब तक 30 मिलियन डॉलर की रखन जमा की है जो पाकिस्तानी रुपियों में ये 3 अरब 15 क्रोड रुपै बनते हैं हर साल क्रिस गेल तकरीबन 7.5 मिलियन डॉलर कमा लेते हैं जो के पाकिस्तानी रुपियों में 80 करोड रुपै बनते हैं क्रिस गेल अपने करियर का जबरदस टाइम देख चुके हैं लहाज़ ये तुक्का की जाती है के आने वाले सालों में इनकी इंकम कम होगी नमबर दो विराट कॉली विराट कॉली का तालुक इंडिया से है एक अंदाजे के मताबिक उनकी दौलत 75 मिलियन डॉलर के करीब है जो पाकिस्तानी रुपियों में 8 अरब रुपै बनते हैं विराट कॉली साल में तकरीबं 25 मिलियन डॉलर कमा लेते हैं जो पाकिस्तानी रुपियों में अड़ाई अरुप रुपया बनते हैं विराट कोली की कमाई के सबसे बड़े जरिये उनकी IPL की सैलरी और उनकी इंडियन क्रिकेट की सैलरी और मुक्तलिफ ब्रैंड्स के साथ स्पॉंसर्शिप है विराट कोली इस वक्त इंडिया के सबसे मशूर क्रिकेटर है और यही वज़ा है कि स्पॉंसर्शिप में उनकी डिमांड भी सबसे ज्यादा है मुक्तलिफ माहरीन का कहना है कि विराट कोली जल्द ही दुनिया के अमेर तरीन क्रिकेटर बन जाएंगे नमबर एक शाहिद अफरीदी खान शाहिद अफरीदी दुनिया के मशूर तरीन क्रिकेटर्स में से एक है उनकी दौलत 41 मिलियन डॉलर है जो के पाकिस्तानी रुपियों में 4 अरब और 30 क्रोड रुपए बनती है शाहिद अफरीदी इंटरनेशनल क्रिकेटर से रिटायर हो चुके हैं ताहूं वो अभी भी डुमेस्टी क्रिकेटर्स खेलते हैं और उनकी सालाना आमदिनी 5.3 मिलियन डॉलर है जो के पाकिस्तानी रुपियों में तकरीबं 55 क्रोड रुपए बनते हैं शाहिद अफरीदी पाकिस्तान की हालिया तारीक के सबसे मशूर खिलाडी हैं यही वज़ा है कि पाकिस्तान में मुक्तलिक एड़टाइजमेंट में वो अक्सर नज़र आते रहते हैं दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सबस्क्राइब करना मत बूलना अल्ला हाफिस